नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूं आपके ही इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Suryavanshi Academy। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है 19वीं शताब्दी का वह आंदोलन जिसे हम धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन के रूप में जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये जो टॉपिक है धार्मिक और सामाजिक सुधार आंदोलन, ये टॉपिक आपके सभी एग्जाम्स में बराबर रूप से महत्वपूर्ण है। आज हम ये जानेंगे कि वो क्या महत्वपूर्ण मुद्दे थे जिसकी वजह से सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक रूप से लोग सक्रिय हुए और उनमें इस प्रकार की चेतना जागी कि वे अपने धर्म में सुधार करने के लिए, अपने समाज में सुधार करने के लिए आगे आकर काम करें। इस संबंध में सबसे महत्वपूर्ण बात यह आती है कि हमारे पास मुगल जो दौर था वो ख़त्म हो चुका है, मराठों का दौर ख़त्म हो चुका है, अंग्रेजी हुकूमत का दौर चल रहा है, ये वो समय है। और यहाँ पर गवर्नर जनरल द्वारा भारत में प्राच्य शिक्षा, जिसे हम कह सकते हैं अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार प्रसार किया जा चुका है। इस अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार प्रसार के द्वारा भारतीय विद्वान जो थे वो अपने समाज में व्याप्त रूढ़ियों को एक अलग नज़रिए से देखने में काबिल हो पाए और उन्होंने अपने धर्म और अपने समाज में परिवर्तन करने की ठानी। यही परिवर्तन का दौर 19वीं शताब्दी में चला और ये 18वीं शताब्दी की शुरुआत में ये स्टार्ट हुआ था और 19वीं शताब्दी में अपने चरम पर था। 20वीं शताब्दी तक आते आते ये अपने पूर्वार्ध पर आ गया और इस प्रकार के आंदोलन फिर कभी दिखाई नहीं दिए। अगर बात की जाए कि सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन 19वीं शताब्दी में ही क्यों हुए, इससे पहले क्यों नहीं हो पाए, तो उसका एक ही कारण है, हमारे पास जो प्राच्य शिक्षा थी वो इससे पहले उपस्थित नहीं थी। अब सीधे टॉपिक पे चलते हैं कि हमारी एग्ज़ाम में क्या पूछा जाता है। तो मैं आपको ये बात बता दूं कि हमारी एग्ज़ाम्स में बहुत ही सीधे और स्ट्रेट प्रश्न आते हैं। ये प्रश्न जो हैं वो किसी सामाजिक संस्था या धार्मिक संस्था के जो प्रमुख होता है उसके विषय में आ सकते हैं या उनके मुख्यालय के विषय में आ सकते हैं। कई बार प्रश्न स्थापना दिवस के विषय में या स्थापना वर्ष के विषय में भी आए हैं। इस लेक्चर को सुन रहे हैं तो प्लीज़ हेडफोन लगा के सुने, क्योंकि आगे जो मैं बोलने वाला हूँ ये आप आंख बंद करके आराम से रिवाइज कर सकते हैं। 10 से 15 मिनट का ये लेक्चर हो सकता है, परंतु आपका यह पूरा टॉपिक इसमें कवर करने की मैं कोशिश करूंगा। और अगर आपने ये लेक्चर 2 या 3 बार सुन लिया तो आपका ये वाला सेगमेंट धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन कंप्लीट हो जाएगा। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। 19वीं सदी को भारत में धार्मिक एवं सामाजिक पुनर्जागरण की सदी माना गया है। इस समय कंपनी की पाश्चात्य शिक्षा पद्धति से आधुनिक तात्कालिक युवा मन चिंतनशील हो उठा।
तरुण व वृद्ध सभी इस विषय पर सोचने के लिए मजबूर हुए। यद्यपि कंपनी ने भारत के धार्मिक मामलों में हस्तक्षेप के प्रति संयम की नीति का पालन किया था, लेकिन ऐसा उसने अपने राजनीतिक हितों के लिए किया। पाश्चात्य शिक्षा से प्रभावित लोगों ने हिंदू सामाजिक रचना, धर्म, रीति रिवाज व परंपराओं को तर्क की कसौटी पर कसना प्रारंभ कर दिया। इससे सामाजिक व धार्मिक आंदोलन का जन्म हुआ। अंग्रेजी हुकूमत में सदियों की रूढ़ियों से जर्जर हुए अंधविश्वास से ग्रसित औद्योगिक नगर जैसे कोलकाता, मुंबई, कानपुर, लाहौर एवं मद्रास में साम्यवाद का प्रभाव कुछ अधिक रहा। भारतीय समाज को पुनर्जागरण या पुनर्जीवन प्रदान करने का प्रयत्न प्रबुद्ध भारतीय समाज एवं धार्मिक सुधारकों, सुधारवादी ब्रिटिश गवर्नर जनरलों एवं पाश्चात्य शिक्षा के प्रचार ने किया। भारत में ब्रिटिश सत्ता के पैर जमने के बाद यहाँ का जनमानस पाश्चात्य शिक्षा एवं संस्कृति के संपर्क में आया। इसके परिणाम स्वरूप नवजागरण की शुरुआत हुई। भारतीय समाज की आंतरिक कमजोरियों का पक्ष उजागर हुआ। अंग्रेजी शिक्षा ने भारत के धर्म एवं सामाजिक क्षेत्र में महत्वपूर्ण परिवर्तन किया। अंग्रेजी शिक्षा व संस्कृति का प्रभाव सर्वप्रथम भारतीय मध्यम वर्ग पर पड़ा। तात्कालिक भारतीय समाज में व्याप्त कुरीतियों एवं बाह्य आडंबरों को समाप्त करने में पाश्चात्य शिक्षा ने महत्वपूर्ण योगदान दिया। इस शिक्षा पद्धति के प्रभाव में आकर ही भारतीयों ने विदेशी सभ्यता और साहित्य के बारे में ढेर सारी जानकारियां एकत्र की तथा अपनी सभ्यता से उसकी तुलना कर सच्चाई को जाना। प्रारंभ में अर्थात 1813 ईस्वी तक कंपनी के शासन ने भारत के सामाजिक, धार्मिक एवं सांस्कृतिक मामलों में अहस्तक्षेप की नीति का पालन किया, क्योंकि वे सदैव इस बात से सशंकित रहते थे कि इन मामलों में हस्तक्षेप करने से रूढ़िवादी भारतीय लोग कंपनी की सत्ता के लिए खतरा उत्पन्न कर सकते हैं। परंतु 1813 ईस्वी के बाद ब्रिटिश शासन ने अपने औद्योगिक हितों एवं व्यापारिक लाभ के लिए सीमित हस्तक्षेप प्रारंभ कर दिया, जिसके फलस्वरूप या परिणाम स्वरूप कालांतर में सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन का जन्म हुआ। यहाँ पर हिंगल साहब ने कहा है कि पुनर्जागरण के बिना कोई भी धर्म संभव नहीं है। अब बात कर लेते हैं हमारे धार्मिक सुधार आंदोलन के प्रमुख हुए आंदोलनों की। शुरुआत करते हैं प्रमुख सामाजिक और धार्मिक सुधार संस्थाओं के स्थापना वर्ष, उनके संगठन और संस्थापक के नाम से, एवं ये जानते हैं कि ये कहाँ पर स्थापित है। 1815 में आत्मीय सभा का गठन कोलकाता में राजा राम मोहन राय द्वारा किया गया। 1828 में पुनः राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता में ब्रह्म समाज की स्थापना की। अठारह में तत्वबोधिनी सभा के नाम से देवेंद्र नाथ टैगोर ने कलकत्ता में इसकी स्थापना की।
1840 में परमहंस मंडली नामक संगठन की स्थापना गोपाल हरि देशमुख व अन्य सदस्यों ने कोलकाता में की। 1844 में मानव धर्म सभा की स्थापना मेहताजी दुर्गाराम मंशाराम जी द्वारा कोलकाता में की गई। अठारह सौ इक्यावन में रहनुमाई माजदियान समाज फरदून जी दादा भाई नौरोजी द्वारा मुंबई में स्थापित किया गया। 1861 में राधा स्वामी सत्संग की स्थापना शिवदयाल साहब द्वारा आगरा में की गई। 1861 में ही स्वामी नारायण संप्रदाय की स्थापना संत स्वामी नारायण जी द्वारा दक्षिण भारत में की गई। अठारह ईस्वी में आदि ब्रह्म समाज की स्थापना केशव चंद सेन द्वारा कोलकाता में की गई। अठारह में साइंटिफिक सोसाइटी की स्थापना सर सैयद अहमद खां द्वारा अलीगढ़ में की गई। 1867 में प्रार्थना समाज की स्थापना आत्माराम पांडुरंगा व रानाडे द्वारा बॉम्बे में की गई। 1870 का वर्ष पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना का था। रानाडे एवं चिपलुंकर साहब ने पुणे में इसकी स्थापना की। 1873 में सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले द्वारा पुणे में की गई। 1875 में अलीगढ़ आंदोलन सर सैयद अहमद खां द्वारा अलीगढ़ में स्थापित किया गया। 1875 के समय आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने बॉम्बे में की। 1875 में थियोसोफिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया की स्थापना मैडम ब्लावल्स्की एवं कर्नल अल्काट ने न्यूयॉर्क में की और भारत में इसका केंद्र आरडीआर में बनाया। 1882 में गोरक्षणी सभा की स्थापना दयानंद सरस्वती जी ने की। 1887 में राष्ट्रीय समाज सुधार समिति की स्थापना एम जी रानाडे द्वारा हुई बॉम्बे में। 1889 में अहमदिया आंदोलन मिर्जा गुलाम अहमद की नेतृत्व में इसकी स्थापना की गई और ये हुआ गुरदासपुर में। 1897 में रामकृष्ण मिशन स्वामी विवेकानंद जी द्वारा स्थापित किया गया बेलूर में। 1899 में विधवा आश्रम की स्थापना डी के कर्वे पुणे में इन्होंने की। 1912 में देवबंद स्कूल आंदोलन की शुरुआत अबुल कलाम आज़ाद द्वारा देवबंद में की गई। 1915 में हिंदू महासभा की स्थापना मदन मोहन मालवीय जी द्वारा हरिद्वार में की गई। 1916 में साबरमती आश्रम महात्मा गांधी द्वारा अहमदाबाद में स्थापित किया गया। 1918 में विश्व भारती श्री रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा कोलकाता में स्थापित की गई। 1922 में भील सेवा मंडल अमृतलाल विठलदास के नेतृत्व में स्थापित हुआ।
1924 में बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने की और 1932 में हरिजन संघ की स्थापना महात्मा गांधी ने अहमदाबाद में की। इस प्रकार से ये सभी महत्वपूर्ण संस्थाएं अगर आप दो से तीन बार दोहरा लेंगे तो आपको ये कंठस्थ याद हो जाएगी। दोस्तों, अभी ये पूरी लिस्ट जो हमने पढ़ी ये आपकी एग्जाम में बहुत महत्व रखती है, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि आप इसे कम से कम तीन बार अवश्य सुनें। तब तक के लिए बाय बाय, जुड़े रहिए Suryavanshi Academy के साथ।